हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सबके सब उमीद करते हैं सभी बहुत अच्छे से होंगे तो आज मैं बनाऊंगी नास्ते में प्यास का पराथा आप लोगों की साथ में रेसिपी शेयर करने जा रही हूं बहुत ही टेस्टी बनता है जरूर से ट्राई कीजिएगा तो जी आगए है किचन में और बनाएंगे डिलीसियस सा प्यास का पराथा तो यहाँ पे मैंने एक प्यास लिया है बारी कट कर लिया है थोड़ा सा हरा धनिया और एक हरी मिर्च मैंने बारी कट की है इससे हमारे दो पराथे बनके तयार हो जाएंगे मसालों में डाल रही हूँ नमक, स्वादा नुसार, हरा धनिया पाउडर, सोरी सुखा धनिया पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च क्योंकि हरी मिर्च ओलेडी डाल चुके हैं एक चमच भरके अमचूर पाउडर, थोड़ा सा डाल रही हूँ हल्दी, पाउडर और थोड़ा सा जीरा, सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ज्यान रखेगा हाथ से मिक्स मत कीजेगा, अधरवाइस प्याद पानी छोड़ देता है, तो ये स्टाफिंग हमारी बन के तयार है प्राठे के लिए, आठा मैंने अल्रेडी गून के रखा हुआ है, तो इस लोई को हम किनारों से पतला कर लेंगे, बीच में से मोटा ही रखेंगे, और इसमें हम स्टाफिंग भरेंगे, आदे स्टाफिंग में इसमें भर लूँगी, और इसको इस तरह से लॉक कर प्यास का प्राठा बनाना आसान होता है, आलू के प्राठे में थोड़ा सा फटने का हड़क रहता है, लेकिन प्यास का प्राठा एजिली बन जाता है, और ये जो थोड़े थोड़े से प्यास आपको उपर नजर आ रहे हैं, इस प्राठे में क्रंचीनेस आएगी और और यह हमारा पराठा सिखने के लिए तयार है पलट लेंगे हलका सा सिखने के बाद में और एक बार और हम इसको पलटेंगे फिर हम इसको बटर के साथ में तयार कर लेंगे कुछ लोग ओयल में भी बनाते हैं तो जो आपको पसंद हो मुझे बटर के बने विए पराठे अच्छ तो बटर के साथ में तयार कर लूँगी और इसको मैं सिंपल दही के साथ में सर्व करूँगी बहुत ही तेस्ती लगता है अगर आप लोगों ने इस तरीके से कभी नहीं पनाया है तो जरूर से एक बार करके देखिएगा और मुझे कमेंट करके बताएगा कि आपको कैसा तो यह हमारा पराठा अल्मॉस्ट सिक्के तैयार है और थोड़ा सा हम इस पे बटर और लगा लेंगे उपर से और दरी के साथ में सारो करेंगे वीडियो पसंद आया हो लाइक किजेगा शेयर किजेगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जरूर से कर लीजेगा मिल देन